इसे देखते हुए उसके बेटे का भी सामपल लिया गया जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है वहीं भानगड गाओं में एक युवक की रिपोर्ट भी कॉरोणा पॉजिटिव आई प्रिशासन ने गाओं के लोगों से सावधानी बरतने की अपील के है जितेंद्र जो की पूर्व से ही धार कॉरंटाइन सेंटर में कॉरंटाइंड है वहीं दूसरा व्यक्ति भानगर निवासी लक्षमन है जिसे उसके परिवार सहित सुभा धार कॉरंटाइन सेंटर भेज दिया जाएगा चेतर वासियों से मेरी अपील है कि कोरोनो का संक्रमाण अभी खत्व नहीं हुआ है किर्पया सावधानी बढ़ते हैं मास्क का प्रियोग करें सेनेटाइजर का प्रियोग करें